हम लोग करना पड़ेगा और अगर पहले बैटिंग होई तो बड़ा टार्गट देना पड़ेगा वान 80 प्लस का टार्गट देना पड़ेगा ऐसी बैटिंग लाइन अप है जैसे इंडिया ने चेस किया आज अच्छाइब आपको मैं बता दूँ इंडिया इस वर्ल्ल कप को ले जाने के मूट से आए ठीक है और आप देख लें वाम अप मैच के अंदर जिस सरह से आगे वीडियो देखेंगे पाकिस्तानी मीडिया का रियेक्शन आया जो भारत ने आज मैच जीता है सेकेंड वाम भारत की टीम सेमी फाइनल फाइनल में तो बड़ी आसानी से पहुचाती है लेकिन फिर उसके बाद हार जाती है और ये सच्चाई भी रही है पहले वीडियो देखेंगे दोस्तों फिर वीडियो के अंतिम भाग में बात करेंगे ये सच्चाई भी रही है कि 2014 स्री लंका के खिलाब हम फाइनल खेले थे आपको याद होगा और उसके बाद से 2021 तक जो भी टेस्ट चैंपिंसिप का फाइनल हुआ था हम मैच हार रहे हैं ICC टूनमेंट के फाइनल्स या नॉक आउट्स या सेमी फाइनल जो भी कहने हैं आप इन समें मैच हार रहे हैं अगर मैं आपक के साथ बहुत आउस्टेंडिंग बैटिंग कर रहे हैं दोनों एधा आउपनिंग पेर तो पाकिस्तान के लिए 24 तारीक का मैच है उसमें यह कमस होते हैं कि खत्रे की घंटी बजा दी है इनकी बैट्समेरों ने गो के अभी इशान किस्टन को खिलाया था तो वह तो 11 पे नहीं होगे है तो आउपनर तो कमस कम नहीं खेल रहे इतना सॉलिड बैक अप है कि वो रोई शर्मा को रेस दे दे दें विरात कोली को ना भी खिलाए तो तब भी उन्हें इंग्लेंड जैसे टीम भी खिलाफ 189 आराम से चेस कर लिये थे तो भारत की टीम मुझे लगता है कि वो जाई पेल में खेले सब लड़के और फिर जो उनको मैचेस दोनों पैक्टिस मैच मिलें 153 पे रिस्रिक किया सिरफ 152 पे बलके ऑस्टेलिया को तो उनका मुराल तो बहुत हाई और पाकिसान को भी बहुत जादा मेनत करना पड़ेगी इस तैसे टीम को औराने के लि तो उसकी वज़ा यह है जी इतने पाते है वो अलग बात है वो अलग बात है एंड टाइम पर साथ अफ्रीका को हम लोग चोकर बोलते है मैचाल सब हिंडिया को चोकर बोल देने चाहिए कि नॉक आउट में जाकर हार जाते है लेकिन देगे उनकी बैटिंग में जो उनका टॉप ओडर है वो हमेशा से स्ट्रॉंग रहा है डवन चले गा है अब केल रहूल आगा है लेकिन स्ट्रॉंग है मसला आता है उनके मिडल ओडर में और अभी भी देखें सुरिया कुमार यादफ को मुडल ओडर में और कुछ आई पील यह जो सेकंड लेग हुआ है अकुल असान नहीन होगा पाकिस्तान को हराने के लिए लेकिन टी-20 बेंस्ट आशा सिर। जो किसी एक प्लियर काप दोस्ते में और कि बाहिसानख कुना होगा मेरे हसाब से यूए की फिकर यह हैं आप तैर ना 개 जो का मेरे नहीं हैं यह आई लíकु यूज होए मिरासे औ और भारत के हवाले से बात की ना अच्छी टैग लाइन दे दी है आपर कि चौकर्स लेकिन परफॉर्मस अच्छी होती है चाहिए वो 2017 का चेंपिस टॉफी का अविसली फाइनल हा रहे हों 2019 के वर्लकप का न्यूजिडेंट से सेमी फाइनल और फिर अविसली चेस्ट चेंपिस्शिप का फाइनल भी हा रहे है तो विराद कोली के लिए येक आखरी टॉर्नमेंट है अईदा कैप्टन T20 फार्मेंट में अबुबकर और अविसली उनके साथ धोनी मौजूद है रवी शास्ती मौजूद है और रवी शास्ती और विराद कोली तो काफी अर्से से एक साथ हैं पाकिस्तान का दोकर मामला बाद भी डिस्केस करेंगे कि हम माशाला किसने की प्रिपरेशन से आगे हैं कि हमें कोची दी वर्ल्ड कर में डेब्यू कराने पड़ेंगे और हमारे कंसल्टन भी नहीं नहीं बड़ विराद कोली के लिए यहां पॉइंट है पुरूफ करने का पताँ यह उसका नेगेटिव असर होता है पॉजिटिव के आखरी टॉर्णमेंट है आखरी चांस है टी-20 फॉर्मेट में अटलीज अधर कैप्टन जीतने का आप पर क्याल है प्रेशर तो होगा चूग केरियर का में हिसा वो खेल चुके हैं अजा कैप्टन कर चुके हैं और अब वो अनौन्स कर चुके हैं कि हम मैं वर्ल्ड कप के बाद अब इंडिया टीम का कैप्टन नहीं रहूंगा तो यह उनके उपर मेरा ख्याल है कि उनके बरड़न होगा प्रेशर भी विरात कोली के और दूसरी तरफ बाबर आजम बिलकुल यंग है नएने कप्तान बने हैं पाकिस्तान टीम को पहली बात लेके वर्ल्ड कप के अंदर जा रहे हैं तो इनके उपर खोने के लिए कुछ नहीं है इनके पास तो एक साइकलोजी कली अगर देखा जाए तो प्रेशर विरात कोल हैं और पाकिस्तान के मैच से पहले बाउंडरी पर खड़े होके हमें कुछ इंडियन प्लेयर्स भी वहां पर दिखाई दिये कि वह पाकिस्तान का मैच देख रहे हैं तो दोनों टीमों ने अच्छी मेरा खैला के तियारी की लिए लेके लिए लेके लिए लिए नहीं पाकिस्तान का वाम अप मैच देखने के लिए ग्राउंड में आए ऐसा बिल्कुल नहीं है वो अपना मैच के लिए आयते लेकिन लगा कि बाउंडरी पर खड़े होके जिस तरह एक कंपैटिटर को देखना चाहिए इधर इंडिया की टीम कहें तो चाहिए पाकिस्तान की पाकिस्तान का मैच मुझे लग रहा है यह छोड रिपीट नहीं दूसरी जर्फ से बिल्कुल हो सकते हैं अच्छा मुझे आप मुझे बताएं कि आपको क्या लग रहा है इस बार इंडिया या पाकिस्तान कौन जीतेगा आपकी क्या इसमें राइए इतना मुश्किल आपन पर आपका कॉंफिनस बहुत हाई होता है वोमेंटम भी गेन करते हैं और इंडिया के पास सिर्फ एक कमी मुझे दिखाई देती है वो जो हमारा भी वही प्राब्लम है कि नंबर 6 नंबर 7 में मुझे रगता है कि वहां उनको भी एक बड़ा प्रॉपर एक्सेलिडरेटर ज के बाद जितने यंग्स्टर आ गए हैं उनकी बॉलिंग के अंदर आप डेप देखें उनकी बैटिंग सॉरी स्पिनर्स देख लें तो मेरे ख्याल में तो भारत की स्टीम में कमदोरी ढूंडने से भी आपको शायद एक आधी नजर आती है बट यह और बात है कि पाकिसान कर देखें जैसे आपने ला टॉस का भी बहुत बड़ा रोल होगा कि अदिकर आपने देखा होगा बंग्दादेश उमान के वह बहुत जादा डियू थी और आगे जैसे जैसे वर्क चूज़रेगा तो डियू का बहुत बड़ा रोल होने वाला है इस में हो बात की जाए सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह कि फाइनल 11 क्या खिलाएंगे कि यह जितने भी प्लेयर हैं सारे प्रोवन परफॉर्मर हैं उनके लिए देखें कॉम्बिनेशन बनाना मेरे खाल से पांडिया की वज़ए से बड़ा मुश्किल हो रहा है क्योंकि जैसे आपने बोला एक बार्फॉर्म परफॉर्म किया थे प्रफॉर्म किया है तो आगे देखना होगा कि इंडिया के लिए सबसे बड़ा मसला है कि फाइनल 11 क्या खिलाते हैं चलिए हमने तो मुझसे अबुबकर ने सवाल पूछा था है मैंने रजा की तरस कर दिया लेकिन मैं फिर भी समझता हूं अंदर डे कुछ होगा है कि अबुबकर आप भी क्या रहा है और बहुत साए लोगों साब क्यों मुलाकात भी हो रही है आप जा भी रहे हैं इसकी मै बहुत ज्यादा कैपेबल हैं इस तरह की चीजों को टेक्निकली समझते हैं वो उन्हें ने इंगलेंड के साथ काम किया हूँ है तो आप ही क्या रहा है वी आर प्रपेरड फॉर दिस मैच देखें वही स्टाटेजी होनी चाहिए जो पाकिस्तान ने चेंपेर्ज टॉफी के फाइनल में अपनाई वही स्टाटेजी होनी चाहिए जो न्यूजिलेंड ने वर्ल्ल कप के समी फाइनल में इंडिया के साथ अपनाई अगर हमने इंडिया के टॉप और्र को पकड़ ल मैंने चैंपेस टॉफ़े के फाइनल के अगाज फराम किया इस तरह का आगाज मेरा ख्याल है कि अगर शाहिन चाफरीदी और हसन अली पाकिस्तान को परवाइड कर दें तो फिर डेफिनिटली इंडियन टीम फाज जाए कि और अगर एक सो तीस चालिज पचास के दर्मयां स् ही होता है एक मिडल रंस के जो एक टारगेट होता है देट सो रन का उसको चेस करने के लिए तो पाकिस्तान का फिर हमें कमसकम टॉप और ऐसा है कि हम उनके ओपर डेपेंड का शक्ते हैं खासकर बाबराजम के उपर और रिजवान के उपर लेकिन बॉलर्स को मेरा ख्याल ह तो दोस्तों ये वीडियो यहां पर होता है ख़त मा आपने देखा पाकिस्तानी मीडिया यहां पर बात कर रहा था भारती टीम के बारे में भारती टीम के वाम अप के बारे में और भारती टीम के उन्होंने रिकॉर्ड भी बताया जो कि ICC टूनामेंट में रहा है 2014 में अगर मैं गलत नहीं हूं तो मैंने साइध स्कोर कार्ट बहुत पहले देखा था तो वहीं पर हम मैच हार गए थे और उसके बाद 2015 का सेमी फाइनल आपको याद होगा अस्ट्रेलिया के खिलाब फिर उसके बाद 16 का सेमी फाइनल वेस्ट इंडीस के खिलाब फिर 17 का चैंपि का फाइनल हम हारे हैं तो ये बात बिल्कुल सच है नॉक आउट्स में इंडिया का परफॉर्मेंस बहुत ही खराब रहा है पिछले मतलब 2014 से अगर बात करें तो तो गाईज अब पाकिस्तानी मेडिया का मतलब एक मजा बढ़ाने का मौका मिल गया है पाकिस्तान साइध य हमी फाइनल या फाइनल में उस ग्रुप से मुझे लगता है और इंग्लाइन या वेस्ट इंडीज इन तीन टीम में से कोई एक मिलेगी हो सकता है वेस्ट इंडीज मिले और वेस्ट इंडीज 2014 की हमारी बहुत बुरी यादे है भारत ने 100 सी स्कोर किया और वो आपको भी वो किस तरीके का गरगेट खेलते हैं पावर हिटर्स ने सारे फिर उनोंने जो मारा है भारत को हाला कि नो बॉल भी हुई थी लेकिन उसके बाद भी बहुत बूरे तरह से मतलब उनोंने हराए था मुंबई में ड्यू आई थी और भारत के बॉलर बिलकुल बहुत जादा दोस्तों आपको बताएं कि जो चोकर्स का टेग है वो हटेगा नहीं कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं क्योंकि भारत की टीम बहुत स्ट्रॉंग है दुनिया में हम लगभग आप देख सकते हो 5-6 साल से मतलब 5-6 साल से तो नहीं मैं तो बूलूँगा 2011 के पास से भारत क कर हम जीते हैं हम T20 सीरीज इंगलेंड आस्ट्रेलिया सब जगें न्यूजिलेंड में जाकर जीते तो आप समझ सकते हो इंडिया का प्रफॉर्मिस कैसरा है उस हिसाब से मैं देखू को भारत को ये T20 वर्ल्ड कप जीतना ही चाहिए अब गाइस मैच है नॉग आउट्स मे अच्छे खासे 52 बनाएं फकर जबान आपको याद होगा चैंपेस ट्रॉफी का फाइनल नो बॉल उसके बाद सेंचुरी फिर इंडिया हारी थी वो मैच तो गैस फकर जबाने को मतलब भारत के लिए एक हो सकते हैं डेंचरस प्लेयर आपको क्या लगता है कॉमेंट 360 था वो दिखा उनका आपने देखा हुगा उनको उतना लंबा मौका खेलने का मिला नहीं लेकिन उन्होंने 360 उन्होंने दिखाया और हार्देक पांड्या ने जाते जाते एक चक्का जरूर मारा गाइस आपको बता दे कि आज हम बिना बुमरा और शमी के खेल रहे थे ले क्योंकि अश्विन मुझे लगता है बहुत जादा एक्सपेरिमेंट के लिए चले जाते हैं और ब्रिक रखें नॉर्मल तो वो बहुत अच्छे बॉलर होंगे और राहुल चैर मुझे नहीं लगता कि इनको एक भी मैच के लेका मौका मिलेगा आपकी प्लेइंग 11 क्या हो करते हो सारदुल ठाकुर को तो आप बताइए आपकी प्लेइंग लगता है